हेलो बच्चों, let's see the question. कह रहा है कि मैच द फॉलोइंग। कॉलम वन में कुछ रिएक्शन लिखी है, कॉलम टू में रिएजेंट पूछा गया कौन सा होगा। तो पहले दिखाई दिखाई दे रहा है मेरे को बेटा, यहाँ पे एल्काइन दिखाई दे रहा है और एल्काइन से सिस टू ब्यूटीन बन रही है बेटा। तो कोई भी बेटा इंटरनल एल्काइन होती है हमारी C S three C triple bond C C S three, तो इसमें दो फॉर्म बन सकती है बेटा, सिस भी और ट्रांस भी। रिएजेंट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए मैं बनाऊं यहाँ पर C S three C double bond C, इसको ना सिस फॉर्म में बनाना है ना, इसको ऐसे लिख दो, तो ऐसे लिख सकते हैं बेटा सी एस थ्री, ये सी एस थ्री, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, और बन सकती है बेटा मेरी इस तरीके से, ठीक है। ये ट्रांसफॉर्म हो गई, ये मेरी क्या है सिस फॉर्म है, ये मेरी ट्रांसफॉर्म है, ठीक है। तो कहता है कि सिस टू ब्यूटीन और ट्रांस टू ब्यूटीन कब बनेगा, ये मतलब दोनों में सेम एल्काइन दे रखी है ना बेटा, इसलिए मैंने डायरेक्ट साथ में लिख दिया दोनों का, ठीक है। यहाँ भी एल्काइन है और यहाँ भी एल्काइन है। तो देखिए सिस टू ब्यूटीन कब बनता है बेटा मेरा, जब मेरा हम रिएजेंट यूज करते हैं S two P D B S O four, that is Lindlar catalyst बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं बेटा, लिंडलार कैटलिस्ट बोलते हैं। वहीं अगर आप N A liquid N S three use करोगे तो ये होता है मेरी बिर्च रिडक्शन, इससे मेरा ट्रांसफॉर्म बनती है। तो ट्रांस बनेगी बेटा बिर्च रिडक्शन, तो बी का क्या आएगा पी, और ए का क्या आएगा बेटा मेरा क्यू आएगा, ए का क्यू बी का पी, तो एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर टू में, ठीक है। तीसरे में क्या हुआ बेटा, यहाँ पे देखिए ट्रिपल बॉन्ड मेरे सेकंड नंबर पे है, उसको कह रहा है कि वन ब्यूटाइन बना दो, वन ब्यूटाइन बेटा यही होता है जो नीचे लिख रखा है, और इसमें कह रहा है कि वन ब्यूटाइन को टू ब्यूटाइन बना दो, टू ब्यूटाइन ऊपर वाला होता है बेटा। तो इसका मतलब क्या आइसोमराइजेशन हो रही है। तो मैं आपको बता दूं, जब वन एल्काइन को ट्रीट किया जाता है एल्कोहलिक केओएच के साथ तो टू एल्काइन का फॉर्मेशन होता है, मतलब टू मतलब एल्कोहलिक केओएच से रिएक्शन कर दोगे ना वन ब्यूटाइन को, ठीक है। हम ये मेरी वन ब्यूटाइन है बेटा, इससे मेरे को टू ब्यूटाइन बनाना है तो एल्कोहलिक केओएच की जरूरत पड़ेगी, तो डी का क्या आ जाएगा बेटा मेरा आर आ जाएगा। और वहीं अगर टू एल्काइन को ट्रीट करा दें बेटा हम सोडामाइड के साथ, तो ये कन्वर्ट हो जाता है वन एल्काइन में। सोडामाइड क्या है बेटा मेरा, ये एन एन एस टू होता है सोडामाइड। तो डी का क्या आ जाएगा बेटा मेरा, सी का क्या आ जाएगा एस आ जाएगा, डी का आर सी का एस, है ना। इस तरीके से रिएक्शन टेक प्लेस करेगी। तो option number two perfectly correct है। I hope you got the answer. Thank you so much.